आज आपके साथ keema Stew की रेसिपी शेयर कर रहे हैं, जिसको बनाना बेहद आसान है और टेस्ट में बहुत ही लाजवाब बनती है। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन है, उसे क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं। तो चलिए keema Stew बनाना शुरू करते हैं। keema Stew बनाने के लिए हम गैस पर एक प्रेशर कुकर रख देंगे और इसमें डाल देंगे सरसों का तेल एक चम्मच। अब तेल को अच्छा गर्म करेंगे, क्योंकि ये सरसों का तेल है इसलिए सरसों के तेल को देर तक पकाएंगे। जब इसमें से धुआं निकलने लगेगा तब हम इसमें प्याज शामिल कर देंगे। तो यहाँ पर हमने चार बड़े साइज़ के प्याज को चॉप कर लिया है। इस प्याज को हम शामिल कर देंगे तेल में और प्याज को फ्राई करेंगे। प्याज को हम इतना फ्राई करेंगे जिससे इसका कलर चेंज हो जाए। हमें डार्क ब्राउन कलर नहीं करना है, हल्की गुलाबी कलर की प्याज हमको करना है इस तरह से। तो प्याज अच्छे से फ्राई हो गई है तो इसमें शामिल कर देंगे 250 ग्राम यहाँ पर हमने कीमे का इस्तेमाल किया है। इस कीमे को डाल देंगे प्याज में और प्याज में मिला देंगे और कीमे को भून लेंगे प्याज के साथ में, क्योंकि keema जब तेल में डालेंगे तो ये पानी छोड़ेगा, तो इसे अच्छे तरीके से भून देंगे। इससे कीमे की स्मेल भी निकल जाएगी। और दो चार मिनट भूनने के बाद इसमें शामिल कर देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। तो यहाँ पर हमने एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट का इस्तेमाल किया है। अब लहसुन अदरक डालने के बाद भी कीमे को अच्छे से भूनेंगे ताकि लहसुन की भी स्मेल निकल जाए और keema अच्छे से फ्राई हो जाए। तो अब कीमे को हमने अच्छे तरीके से फ्राई कर लिया है तो इसमें शामिल कर देंगे हम दो छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची और एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है, दो तेज़पात लिया है मैंने और चार छोटे साइज़ के टमाटर थे उनको चॉप कर लिया है। उस टमाटर को डालकर भून लेंगे। अब शामिल कर देंगे मसाले। तो आधा छोटे चम्मच नमक, आधे छोटे चम्मच मिर्च और क्वार्टर चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर और एक चम्मच भुने ज़ीरे का पाउडर डाल देंगे और सब मसालों को अच्छी तरीके से कीमे में मिला देंगे।
अब कीमे में डाल देंगे दो लाल साबुत मिर्चें। साबुत मिर्च का टेस्ट कीमे में बहुत ही अच्छा आता है। अब डाल देंगे इसमें आधा कप पानी और कुकर की लिड लगाकर एक विसिल आने तक पकाएंगे, क्योंकि keema है बहुत जल्दी ही गल जाएगा। इसमें ज़्यादा पानी इसलिए नहीं डालेंगे क्योंकि टमाटर भी पानी रिलीज़ करेगा। एक विसिल के बाद में कीमे को चेक कर लेंगे तो आप देख सकते हैं keema तकरीबन भुना हुआ है। थोड़ा सा जो इसमें पानी है उसको हम थोड़ी देर और भून लेंगे, जिससे हमारा keema अच्छी तरीके से भुन जाए। बहुत ही टेस्टी बनता है ये keema, बहुत ही जल्दी बन जाता है और टेस्ट बहुत ही बढ़िया होता है इसका। अब इसमें शामिल कर देंगे दो कटी हुई हरी मिर्च, धनिया पत्ती। तो ये keema Stew बनकर तैयार है सर्व करने के लिए। इस कीमे को आप रोटी, चपाती, नान या चावल के साथ में सर्व करें, बहुत ही अच्छा लगता है। एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।